महादेव सट्रिबाजी एप मामले में आरोपी असिम दास द्वारा छतिरगर के पूर्व सियम भुपेश बगेल का नाम लिये जाने और एडी द्वारा पूरक आरोप पत्रों में कॉंग्रेस निता का नाम लिये जाने पर बीजेपी नेता शहदाद पूनावाला ने कहा कि कॉंग्रेस की जहां पर भी सरकारे रही वहाँ पर उन लोगों ने केवल लूट मचाने का काम किया कॉंग्रेस के सियम किस तरह का लूट मचा रहे थे आज ये सामने आही गया कॉंग्रेस के लिए मुख्य मंत्री का मतलब कभी मुख्य मंत्री नहीं था उनके लिए इसका मतलब भ्रष्ट मंत्री था अब सवाल यह है कि आखिर भुपेश बगहिल ने आगे पैसा किसे दिया है एक तरफ पीम मोदी देश की लोगों को रुपए कार्ट देते हैं और दूसरी तरफ सुनिया गांधी और रावुल गांधी भुपे कार्ट देते हैं जिसका मतलब है कि उस कार्ड में 508 करोर लूट मचाने का ही काम किया है कहीं पर साड़े तीन सो करोड कॉंग्रिस के सांसत के घर से मिलता है तो कॉंग्रिस के मुक्य मंतर किस प्रकार से लूट मचा रहे थे आज ये सामने निकल कर आया है सी-एम का मतलब कॉंग्रिस के लिए चीफ मिनिस्टर नहीं करप्ट मिनिस्टर ही था जहां तक 36 गड़ की बात है तो हम तो पहले दिन से कह रहे थे कि 36 गड़ में केवल गोबर घो गोटाला गोटान गोटाला डीम फ गोटाला पी-सी गोटाला नहीं शराब गोटाला ही नहीं बलकि सक्टा के गोटाले में भी महादेव के नाम को भी नहीं बक्षा गया है किस प्रकार से लोगों ने पांसो आठ करोड रुपे पुपेश बागेल को दिये और वो पैसे चुनाओं में और कॉंगर्स पार्टी के खर्च के लिए इस्तमाल करने के लिए दिये गए थे इसके कहीं सारे वक्त अभी सामने आ चुके हैं और आज तो प्रमानित हो चुका है कि ये पैसा बुपेश बागेल को दिया गया सवाल तो ये बनता है कि भुपेश बागेल जी ने ये पैसा आगे किसको दिया क्यूंकि एक तरफ तो मोदी जी देश के लोगों को रुपे कार देते हैं और सोनिया जी और राहुल गांदी जी भुपे कार देते हैं भुपे कार का मतलब ये है कि पांसो आठ करोर रुपे उस कार में डालो और भष्टाचार करो लूट मचाओ तो अब भुपेश बागेल जी से पूछा जाना चाहिए कि ये पैसे जो उनको मिले महादेव के नाम पर जो उन्होंने लूट मचाई वो उन्होंने किस व्यक्त को किस परिवार को दिए